हेलो एवरीवन, तो आज वीडियो पे हम लोग लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन को वेरीफाई करेंगे using wave nature. Last chapter में हम लोग डिस्कस किए थे कि लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन कैसे रे लाइट को एक रे कंसिडर करके कैसे हम लोग एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन कैसे इक्वल होता है वो डिस्कस किए थे। अभी क्या ना, हम लोग लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन, हम लोग वेव कंसिडर करेंगे लाइट को, तो लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन कैसे वेरीफाई कर सकते हैं। Huygens प्रिंसिपल हम लोग ये बताता है कि लाइट इज ए वेव और उसका वेव फ्रंट आता है, तो वेव फ्रंट को हम लोग कंसिडर करेंगे कि एक लाइट एक वेव के हिसाब से आ रहा है तो वो लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन को ओबे करेगा नहीं करेगा, और हम उसको वेरीफाई करेंगे। तो लाइट वेव हो या रे हो, वो लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन को मानना चाहिए, ठीक है। तो हम लोग उसको वेरीफाई करेंगे। तो लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन वेरीफाई करेंगे मतलब क्या वेरीफाई करेंगे, तो हमें पता है कि इंसिडेंट एंगल रिफ्लेक्टेड एंगल के साथ सेम होना चाहिए। Angle I should be equal to angle R. जैसे हम लोग रे जब कंसिडर कर रहे थे तब क्या कर रहे थे ना, ऐसे सपोज नॉर्मल हो गया, ये इंसिडेंट रे हो गया, और ये जो एंगल बनाता है एंगल आई, और ये हो गया रिफ्लेक्टेड रे, और ये जो एंगल बनाता है ये हो गया तुम लोगों का रिफ्लेक्टेड रे, रिफ्लेक्टेड एंगल। तो आई और आर दोनों सेम होता है। This is laws of reflection, this is your law of reflection. तो ये वाले चीज को हम लोग इधर प्रूफ करेंगे, बट इधर हम लोग सिंगल रे नहीं लेंगे, एक वेव फ्रंट लेंगे कि एक से लाइट एक वेव फ्रंट के हिसाब से आ रहा है, ठीक है। प्लेन वेव फ्रंट हम लोग ले लेते हैं और डायग्राम बना लेते हैं। ये सपोज तुम्हारा मिरर हो गया, ठीक है। इधर क्या कर रहा है अभी, लाइट रे ऐसे आ रहा है, लाइट अभी वेव के हिसाब से आ रहा है, ठीक है। ये एक this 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 is part of your wave, ऐसे एक वेव फ्रंट आ रहा है, ठीक है, ऐसे एक वेव फ्रंट आ रहा है, मतलब ये ए बी तुम्हारा क्या है, एक वेव फ्रंट ऐसे करके, ठीक है। मतलब ये बहुत सारा, जैसे हम लोग Huygens प्रिंसिपल में ये किए थे ना, ऐसे वेव करके आ रहा है, तो इसका एक टेंजेंट, कॉमन टेंजेंट हो गया, ठीक है। इसका एक पार्ट हम लोग लिए, तो ये एक स्ट्रेट लाइन जैसा दिखाई दे रहा है कि नहीं, तो ये एक ऐसे आ रहा है, माने इमेजिन कर सकते हो ये एक वेव का पार्ट है, ठीक है। इसको स्ट्रेट लाइन जैसे हम लोग इमेजिन कर रहे हैं, it's a it's a part. तो ये एक प्लेन वेव फ्रंट हो गया। तो ये अभी गिरेगा आके इधर स्ट्राइक करेगा, तो वो थोड़ा एंगल बना के आ रहा है, ठीक है। तो एंगल बना के जब आके स्ट्राइक करेगा तब क्या होगा, लेट से इसे इधर के नॉर्मल ड्रॉ कर देते हैं। तो ये जो लाइन इधर एंगल बनाएगा ना, इसको हम एंगल आई मान लेंगे, है ना। तो थोड़ा एंगल करके ऐसे वेव आ रहा है, तो ये जब आके इस पॉइंट जब इधर टच कर जाएगा ना, ये वाले पॉइंट ये थोड़ा दूर पे है, ये मिरर पे टच नहीं किया है, तो क्या होगा, मतलब ये वाले साइड आ, आके इधर स्ट्राइक करते करते ये वाला पॉइंट वापस जाना स्टार्ट कर देगा, तो ये अभी रिटर्न चला जाएगा, है ना, ये रिटर्न चला जाएगा और जो एंगल पे जाएगा, क्योंकि ये सिंगल रे ये एक पार्ट है तो ये ऐसे वापस जा रहा है, ठीक है। और ये पार्ट तब तक ये पॉइंट पे पहुँच जाएगा, लेट से ये पॉइंट पे पहुँच जा रहा है, इसको बी ई मान लेते हैं, तब तक ये वापस चला गया। Now both are in same medium, दोनों ही एयर में मूव कर रहे हैं, तो क्या हो जाएगा, तो ये डिस्टेंस बी ई और इधर जो डिस्टेंस वापस जाएगा वो दोनों सेम होना चाहिए। तो क्या करोगे, ये वाले डिस्टेंस को लेके ऐसे इधर कट कर दोगे, ठीक है। तो लेट से इसको ए पी दे दो नाम इसका, दोनों सेम होगा, और इधर एक टेंजेंट ड्रॉ करके ज्वाइन कर दो, ठीक है। अभी टेंजेंट मतलब ये 90 डिग्री एंगल हो जाएगा, ये भी तुम्हारा 90 डिग्री एंगल है, हो गया, क्योंकि ये सारे तुम्हारा ये, ये हम लोग टेंजेंट के लिए है ना, तो ये भी एक, ये भी 90 डिग्री हो गया, तो ये 90 डिग्री, ये 90 डिग्री हो गया। तो हमें प्रूफ करना क्या है, angle I equal to angle R. तो अभी हमें दिखाना क्या है, ये एंगल आर हो गया, रिफ्लेक्टेड रे, रिफ्लेक्टेड जो एंगल है ये एंगल आर हो गया, और एंगल आई इधर है, तो एंगल आई को हम प्रूफ कर सकते हैं, हम प्रूफ कर सकते हैं ये और ये एंगल। तो ये देखो, आ, ये हो गया तुम्हारा एंगल आई, ये हो गया एंगल are. अभी ये दोनों सेम है कि हमको प्रूफ करना है, तो ये आई होगा, ये आर हो गया, तो ये 90 डिग्री है, ये, ये ट्रायंगल को देखो ध्यान से, ये न, ये आर हो गया, ये 90 हो गया, और ये भी 90 है, है ना। तो ये एंगल कितना होगा, ये एंगल हो जाएगा 90 माइनस are, ये 90 माइनस are हो जाएगा, ये 90 है तो ये एंगल क्या होगा, आर हो जाएगा तुम्हारा, सिंपल सा। दूसरा भी हम लोग ऐसे आर्गुमेंट लगा सकते हैं, ये 90 हो गया है ना, और ये आई है और ये 90, तो ये टोटल एंगल 90 प्लस आई, फिर ये भी 90 है, तो ये, ये एंगल कितना होगा, आई होना चाहिए, हो जाएगा ना। और दूसरा लो, ये, ये, ये 90 है, सपोज ये एक्स तुम्हारा एंगल है, तो 90 plus x equal to 90 plus I, तो एक्स इक्वल टू आई है ना, तो ये आई एंगल हो जाएगा। तो ये हमें प्रूफ इजीली हम लोग कर दिखा सकते हैं कि ये आई एंगल है, ये आर एंगल है। अभी हम लोग क्या करेंगे, ये सबको मिटा देते हैं और हमें दिखाना है कि आई इक्वल टू are हमें दिखाना है। तो कैसे दिखाएँगे, वेरी सिंपल, पहले डायग्राम बना लेंगे, हाँ ये तुम्हारा रिफ्लेक्टेड है, अच्छे से डायग्राम बना लेंगे। डायग्राम के बाद क्या करेंगे, हमें प्रूफ करेंगे कि आई, ये I is a part of ये ट्रायंगल, कौन सा ट्रायंगल, नेम लिख देते हैं ए बी ई, तो triangle A B E, this triangle, triangle A B E, triangle A B का देखो, ट्रायंगल ए बी ई का और ट्रायंगल कौन सा, P A E, A B E and P A E triangle, ये दोनों का ट्रायंगल के बीच में हम ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर दिए, किसी भी कैसे भी प्रूफ कर दिए, तो हमें ये देखो ये एंगल और ये एंगल सेम हो जाएगा। क्यों होगा? क्योंकि दोनों कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर दिए, ठीक है। तो कॉन्ग्रुएंट एंगल, कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल का उसका करस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल हो जाएगा। अभी ये ट्रायंगल को कैसे कॉन्ग्रुएंट करेंगे, तो कॉन्ग्रुएंट का देखो, कॉन्ग्रुएंट के लिए ये 90 डिग्री, इधर भी एक 90 डिग्री, तो दोनों ट्रायंगल का एक एक एंगल 90 डिग्री है। तो A P E angle equal to angle A B E equal to 90 degree, ये एंगल और ये एंगल 90 डिग्री है, ठीक है। तो आर एच एस लगा देंगे, राइट, राइट एंगल एक साइड और हाइपोटेन्यूज, ये 90 हुआ तो हाइपोटेन्यूज क्या है, ए ई, तो ए ई दोनों का कॉमन साइड हो गया, कॉमन साइड है ना। और कौन सा और कौन सा हो गया, आ, right, right angle, hypotenuse and one side. देखो बीई और पी ए इक्वल होगा, क्यों? क्यों मैं बताया था, सपोज ये टी टाइम ले रहा है बी ई तक पहुँचने के लिए और we one speed में जा रहा है, तो ये जो डिस्टेंस है वी टी लेट से, वो इधर ये ए पहले से पहुँच गया, तो बी ई तक पहुँचने के लिए जितना डिस्टेंस कवर कर रहा है वो सेम टाइम पे ए वापस गया पी तक, मतलब सेम टाइम लिया है, सेम वेलोसिटी, तो इधर भी डी डैश जो होगा डिस्टेंस वो भी V into T, so which will be equal to D only. Okay, तो डी डैश और डी दोनों सेम है, तो इसीलिए हम लोग लिख सकते हैं A P equal to B E, ये दोनों इक्वल है, ठीक है, दोनों इक्वल हो गया क्योंकि दोनों same velocity into time V T, ऐसा लिख सकते हो। तो ये हो गया right, right, right angle, hypotenuse और एक साइड, ठीक है। तो इसके हिसाब से triangle A B E is congruent to triangle P A E हो गया ना, एक बार कॉन्ग्रुएंट हो गया। तो देखो ये एंगल ये एंगल सेम हो गया, और जो साइड हाइपोटेन्यूज, ये साइड हाइपोटेन्यूज का एंगल कौन सा है, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल इक्वल होगा, और इसका सामने वाला ये, इसका सामने वाला ये, तो angle I equal to angle R होगा, करस्पॉन्डिंग एंगल, ठीक है। अपना अपना जो करस्पॉन्डिंग एंगल दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो गया, तो ये हो जाएगा, ये इक्वल होगा। तो इससे हम क्या कर दिए, considering wave theory, considering wave theory of light, we proved that that it is obeying the law of reflection, और हम लोग क्या है, hence it is verified and laws, laws of reflection is verified, hence laws of reflection, law of reflection is verified, ठीक है। तो ये हो गया, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तुम्हारा बोर्ड एग्जाम के लिए, कोई, अ, लास्ट एग्जाम्स में भी बहुत बार पूछा चु-, ये क्वेश्चन आ चुका है ऑलरेडी। और, अ, इसके बाद जो और एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जिसका prove that, uh, law of refraction using wave theory and Huygens, from the Huygens principle, you prove, prove that, uh, law of refraction. Law of refraction का दो केस है, एक है, uh, तुम्हारा डेंसर से रेरर मीडियम और रेरर से डेंसर मीडियम, तो दोनों का भी प्रूफ कर लेना, और वो हम लोग नेक्स्ट, uh, वीडियो में उसको कोशिश करेंगे, उसको डिस्कस कर लेंगे। तो ये वेव ऑप्टिक्स चैप्टर का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फॉर द बोर्ड एग्जाम, क्योंकि देखो, अम, तुम्हारा इस चैप्टर का डेरिवेशन हटा दिया है, कौन सा, यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट का, आ, उसको नहीं ले रखा है, ओनली क्वालिटेटिव डिस्कशन के लिए बोला है। तो इसीलिए हाई चांसेस है कि ये सेक्टर से एक, मतलब ये सेक्शन से एक डेरिवेशन पूछ ले, और नहीं तो, आ, तुम्हारा, अम, वेव थ्योरी जो, अ, इंटेंसिटी से, ठीक है, अ, दो superposition of wave and intensity distribution से भी क्वेश्चन पूछ ले, क्योंकि कुछ ना कुछ तो थ्री मार्क्स या, अ, फाइव मार्क्स क्वेश्चन देगा, और उसके देगा तो ये हाई चांसेस बन जाता है, अ, एग्जाम में ये आने का। तो प्रैक्टिस कर लो। और, अ, अ, कौन सा चैप्टर तुम लोगों को एक्चुअली ज़्यादा, अ, डिफिकल्ट लग रहा है और चाहते हो कि वो चैप्टर डिस्कशन ज़्यादा, अ, एग्जाम से पहले थोड़ा रिवाइज कर दे, तो कमेंट करके बताना। और, अ, इस कॉन्सेप्ट से कुछ डिफिकल्टीज है, डाउट्स है तो कमेंट करना। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, have a great day, thank you.